जो engagement का घमंड है ना एक मस्त फैक्ट बता तो मैं 13 मार्च को मैंने टिक टॉक जोइन किया डेड़ महिने में सिर्फ अपने वीडियो के पुराने क्लिप्स पोस्ट किये डेड़ महिने में दो मिलन फॉलोवर्स आई टिक टॉक पे जो engagement का जो bubble है ना आपका ये जो घमंड है ना ये एक दिन फूर जाएगा क्योंकि अगर हम सब YouTubers ने अपना original content पुराना भी TikTok पे पोस्ट करना चालू कर दिया ना regularly तो फिर बात हम लोग अभी ज़स बात कर रहे हैं तो हम लोग clear कर दे ये ना अम लोग कोई community के अगेंस्त वीडियो strips ने डाल रहे है यह जो समद supportive मैं लाए मैं इऔरहम तो यह कर दूँगा एक बंदा क्या करता भूल का नश्या करता मैं मैं श्याता किढ़ता श्यातकि और क्या था, हाँ, अगर हम यूट्यूब पे आ गए तो क्या कर देंगे, भाईयादी, तैस नहीं, खतम, खतम कर देंगे, जा कह रहा हूं, उठाओ, दुकान, भगलो, किसी को नहीं बताओंगा, भगलो, भगलो, और क्या बोला था, एक और बोला था कुछिन, फेस पर वैसे वो एक और बात कह रहा था, क्या कह रहा था, याद नहीं आ रहा, सबसे पहरे तो सभी भाई होगा, और जितनी भी लड़िकें देख रहे हैं, सबस्क्राइबर पूर होगें, व्लोग वाले चैमल पर जल्दी एक मिलिन हो जाएंगे, बहुत खुशी मना हूंगा बहुत सरे भाई लोग वाल जसे लोगर लेंगा हो लुप् टूर्ज पर तूम लेखा होंगे चैएंगे, बहुत खाज़मर सब्सक्राइबर तो भाई, पकाईदा पराफूर। बलन पहेंते हैं कैना है तो यह तो आशकर टेकनोलोजी इतनी बढ़ी इतनी ज्यादा बढ़ी इते के ने टेकनोलजी तुम यह सब करना छोड़ तो सीधा बड़े रोस्टर ऐसा नहीं करते कैरी मिनाटी की वीडियो आई है तुम्हें देखके पता चल गी होगी तुम ऐसा फील हो रहा हो तुमको कि भाई ऐसे टंडी उपर से जा रही थी पकड़ के आमने पीछे ले ली और भाई उस डंडी पर लग रहा था तेल कैरी मिनाटी ने हो जाना जो यह लड़कियां चोटे बच्चों की सावंड पर वीडियो बनाती है न चोटे बच्चा कोई बोल रहा हो उसकी लिप सिंग करती यार मत बनाये करो यार तुम भहत बुरी लगते हो क्यूट नगती यार प्लीज पहले तो कोई एक पर्टिकलर यूट्यूबर ने रोस्ट किया टिक टॉक वाले लोग को जिसके अंदर उसने लड़कियों को बोडी शेमिंग किया और फाल तू बाते थे टिक टॉकर्स लोग को लेके रिलेटेड तो मेरा पहली तो बात यह बुलना है कि तुम रोस्ट प तो यार करो ठीक है कोई बात नी लेकिन यार वो मर्यादा और लिमिट्स रखे करो कि कोई ऐसनली ना ले उनको बुरा न लगए यार तुम भौट लोग रोस्ट करते है यह तो यह यह आच्छे यूट्यर्वज आ चुके तो यह vic प्रॉब्लम हो गए थी और चिड हो गए थी अभी भी मेरे कमेंट सेक्षन में कुछ लोग है जो गाली गलोच कर रहे ये टॉपिक था टिक टॉक और यूट्यूब बट तुमने इसको रिलिजन में कनवर्ट कर दिया तुम बोल रहे हो कि रमजानी एक अच्छा टाइम में यूटी मत खराब करो यार कि कोई हिंदू है कोई मुस्लिम है ये टॉप पे क्यों जा रहे है उसको रोज करो ये क्यो कर रहा है वो इसा ये सब चीजों में हिंदू मुस्लिम क्यो ला रहे हो अभी मैंने वह लक्षया चौधरी बेसिकली एक लड़का है जो रोस्टिं कमि अधनल पागल सा रहे है, अगर वो बोल दिया तो प्रॉब्लम हो जाईगी और जहां जहां तुमको लगता है कि कोई बंदा है उपाइट फ्यल रहे है अनवफोलो और रिपोर्ड ऐ बात खातम करो अगर तुमको लगता है, कोई ठैंग रहे है तुमकों नहीं पसंद आ र कि अधिश लोगों के वरी से सब को बोल रहे हैं इलोग जाहिल लोग है इलोग एक तो पहली बात तो जितना जैलेस जितना हेट फैलने में टाइम निकाल लगा रहे हैं लोग वही टाम अगर इनों खुद को ग्रूम करने में लगाएंगे तोड़ा वकाउट करेंगे कि अधिश के फोटो डाले और यह देख रहा हूं कि अभी हमनों के ग्रूब का नाम लिया गया मेरे गुरूब का कि इलो का बैग्गरॉंड क्या है इलो की हैसिएथ क्या है तो हम लोग की हैसिएथ बताने वाले इलोग कोई नहीं है अभी कुछ मत बोलो रम्जान का महना ह बस ये जाहिल लोग लड़कियों को भी रोष्ट कर रहे हैं रोष्ट कर रहे हैं टो इससे अबसे जादा में बुरा क्या लगा लगा दो चार लड़किया है तो अब अब नाम मेंशन नहीं करोंगा अब समझ जाएंगे कि इन लोगो उन लोगो गालिया दे गंदी-गंदी माँभें की इन लोगो तो पी अपनी माँभेंट से भी बात करते रहेंगे तभी ये दूसरी की लड़की की माँवेटी की रिस्पेक्ट नहीं कर रहें सबसे पहले मैं यही बोलना चाहूँगा की लड़कियों की रिस्पेक्ट करो तुम लड़के की रिस्पेक्ट करो ठीक है रमजान का महना तुम गालिया दे रहे हो अगर कोई जादा जादा टेंशन में सलीगा यह प्रप्रप्लम हो गया गाली गलोज कर रहे है रिपोर्ट करो और खतम करो और बिल्कुल उनको बढ़ावा मत दो चलो मैं openly नाम लेता हूँ मैं किसी से डरता नहीं Elvish was the guy Elvish Yadav जिसमें रोष्ट चालू किया था पहले और उसके बाद उसका एक फ्रेंड कोई तो लक्षया चौदरी और वो बंदा लक्षया जो चौदरी है मैं Elvish से बात करूं तो में को समझ में आता है मेरी और Elvish की बाते और वो कम्यूनिटी के बाते यह लक्षया क अधर के मेरी किरे बायी में पतिजाख कर सूर रहा है तूहर सिर्ढार को में आर्ब स्याल चालू में कंसरे बाते एंद in को 만큼 टबर देगा ऐंपंश़ नो की Complexeur अच्छे अच्छे का सब्सक्र में की सबढारा था जब गाने कि भी निच्छा या था प्रटिख तो पी रडि विडियो बना दी, भले वो पॉजिटिव हो नेगेटिव हो, क्या हुआ, बनाया ना एक बंदे ने, तो सचो अगर सारे टिक्टोक कस बोलने लग जाएंगे, तो क्या हुआएगा, और मैं ये ये लिविश को भी बोलना चाहूँगा, ये को तेरे से कोई हेट नी है, I used to see your videos जब तू अच्छे वीडियो बनाता था, स्कूल लाइए ये सब के वीडियो दिखाता था, क्या मिल रहा है तेको, तू अगर तो तू अगर तिक्टोक पे वही सेम वीडियो बनाया ही, लिपसिंग किया है, क्यो किया अगर तेरे वो इतनी प्रोब्लम थी पूड़ा कचरा मैं वो सारे यूट्यूबर्स की वीडियो देख रहा हूं जो हमारी कम्यूटी वाले लोग के बारे में बात कर रहें जो कि है टिक टॉक कम्यूटी तो गाईस मैं अब भी आयों अपने टीर एक्टर को पारक करके अपने पिलोट पे तो गाईस मैं आपको ये बताना चाहता ह और गाईस या मैं वीडियो बना रहा हूं मैं को किसी से कोई हेट नहीं है किसी से कोई प्रॉबलम नहीं है बस में आप लोग के पोईंटश अच्छे नहीं लगे तो मैं बात कर रहा हूं तो पहला पोईंट है content आप लोग हमारी कम्यूटी वाले लोग के content को बोलते हो cringe य जिन तू 100 हो गया और गाईस सेकेंड पॉइंट है सीसी सी तो आप लोग समझी गए रहेंगे मेरे भाई लोग क्रेडिट काट और कंटेंट कॉपिराइट से बचके रहना चाहिए यार मेरे से अच्छा तो आप लोग जानते रहेंगे आप लोगी हमारे कंटेंट को एक्स्ट्रॉइट करके इतने प्यारे तरीके से यूज करते हो यार टिक्टॉगर्स आपको प्राउड होना चाहिए कि आप लोग का कंटेंट यूज करके इमको व्यूज आ रहें और इन लोग पैसे कमा रहें तो यार गाईज चाहिए हमारे कंटेंट कोपिराइट के बारे में नहीं पता रहेंगा लेकिन मेरे को अच्छे से पता है और आपको भी अच्छे से पता है हम चाहे तो बहुद कुछ कर सकते हैं आपके चैनल के साथ और बहुत कुछ भिगढ सकता हैं लेकिन यार ऐसा कुछ नहीं करना है क्यूंकि यार एक दुसरे को हमने तो बस इतना ही जिखा है कि एक दुसरे को support कर के चलो, प्यार करते चलो मैं को किसी से नफरत नी, hate नी और अगर किसी को मेरे से और ये बातों से problem हो रही है तो please मैं को DM कर ले ना मैं आपको DM में समझा दूँँगा बाते personally तीसरी बात आप ये community support की यार आप लोग की community मैंने देखा है कि आपस में बिल्कुल नहीं बनती है बहुत जगरे करते हो यार तुम लोग अगर तुमने कोई content बना दिया मैंने मैं आप 3 content बनाते हो वैसे भी अगर आपके 3 content है तो सारे YouTubers community सब वही content copy करने लग जाते हैं वही बाते होती है भाई बेन के वीडियोज तो सब भाई बेन के वीडियोज बनाएंगे हम लोग अगर copy भी करते हैं तो हम लोग कभी किसी को उल्टा सीधा नहीं बोलते हम लोग ID दे देते और support करते एक दुसरे को तो यह बड़े लोग है अगर हम लोग मैंसे कोई छोटा creator इंसे help मांगेगा न तो यह लोग कभी मना नहीं करते हैं उल्टा proudly इंको help करते हैं support करते हैं और सिखाते ही कि आप लोग को grow कैसे करना है मैं personally खुद करता हूँ लोगों को support की कैसे grow किया जाता है आप मेरे profile पर जाके देख सकते हो और जहां तक रही बात हमारे community की तो हम लोग unity में रहते हैं हमेशा तो मैं आज यह बाते करना हूँ अपनी community को represent करके और guys अर कोई बुरी बातने वाली बात नहीं है आप लोग ने किया हम लोग में supporting ली लिया तो अब आपकी बारी आप लोग भी सारी चीज़े supporting ली लेना और आप मैं बात करना चाहूँगा मेरे fellow tiktokers से तो guys आप लोग छीडो मत demotivate मत हो अगर आपको कोई ट्रोल कर रहा है रोस्ट कर रहा है तो उसको sporting ली लो और मैं जितने लोग को YouTubers है जो तुमको ट्रोल करते है रोस्ट करते है तो मैं उनको बोलूँगा कि भाई हम लोग महिने के तीम content नहीं बनाते हैं हम लोग दिन के तीम या चार या दस content बनाके पोस्ट करते हैं तो अगर हम YouTube पे आ गए ना जिस दिन उस दिन तुम्हारा वहां से भी market खतम हो जाएगा आज तुम engagement की बात कर लो मैं पहले ही बता देता हूँ मेरे को यह चीज का घमण नहीं है मैं बस बता रहा हूँ क्यू आप लोग यह सब चीजें बोलने पर मजबूर करते हूँ आप लोग के पॉइंट्स और आप लोग जो भी लोगों को बोलते हो ना social media influencers को गलत गलत बाते करते हो उनको demotivate कर रहो इसके लिए में बोल रहा हूँ Instagram पे देखोगे तो हम लोग का engagement तुम लोग से अच्छा है अगर बाकी सारे platforms की बात करोगे तो हम लोग का engagement तुम लोग से अच्छा है तो यह दुआ करो कि हम लोग YouTube पे नहीं आए अच्छली यार सारे TikTokers को YouTube पे आजाना चीह है और इन से अच्छा-च्छा content पोस्स देखता हो मेरेको तुपसंद है यार तुब बॉडी शेविंग करके किसी को कुछ भी बोल रहा है दंपर है कोई blue lens पेल ले बाल कलर कर ले यार उसकी मर्जी वो कुछ भी करे तू कौन हो जलने वाला भाई अभी मैं बोलू मेरेको तेरी शकल नहीं पसंद आए तक्टी जैसी शकल है तेरी तो तेरको बुरा लगेगा ना तो वैसी दूसरे लोग को भी बुरा लग रहा है जिनके बारे में तुम बात कर रहो तो यह सब कर लो मैंने देखा यार फैजर को यार इन लोग के ना कभी पास्ट में जाके देखो कि इन लोग क्या करते थे इन लोग इन लोग बहुत छोटी सी जगे से उठके आज कितने उपर आये इनकी महनत है वो तो महनत के बारे में ऐसा मत बोलो क्योंकि वो डीमोटीवेट होएंगे आपके हो जैसे अगर किसी के पॉमिशन लोग बनाओ, रोस्ट कर रहे हो, पॉमिशन लेके रोस्ट करो, कोई प्रॉब्लम नी है और थैंक्यू सो मच पर वचिंग इस वीडियो और अगर किसी को भी प्रॉब्लम हो रही है न ये वीडियो से तो परस्नली डीम कर देना, डीम पर अच्छे से समझा हम सोशल मीडिया इंफ्लूइंसर है, हमारा काम है तो स्प्रेड पीस, लव एन उमानिटी और आज मैं इनके वज़े से बनाओ, जो ये वीडियो स देख रहे हैं, तो मैं उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ शायद आप लोग की वीडियोस नहीं दिख रहे हैं इन लोग को, हम लोग की वीडियोस जाद ही दिख रहे हैं, इसी के लिए तो आप लोग रोस्ट कर रहे हैं, हम लोग जादा दिख रहे हैं, तो आप लोग भी महनत करो, आप लोग भी बनाओ वीडियोस, और अगर हमार तो थोड़ा आजीब लगा मैं को सोचने माली बात है बस नो हट फिलिंग्स I love you guys a lot और आपने जो किया मैंने भी वही चीज़ किया तो नमस्ते सस्रेकाल टेक केर बबाई अलाफेश लब यू गाईज अलोट बस प्यार करते रहो वही चीज़ है प्यार की कमी है प्यार आप